बटुक शर्मा ने दरवाज़ा खोला और राहुल को देखकर कुछ कहते तब तक मैंने मिठाई का पैकेट आगे बढ़ा दिया। जे किस खुशी में बेटे जी? बटुक शर्मा ने पूछा। Uncle I have cracked CDS cracked CD? ठीक किया बेटे, एकदम बढ़िया किया जो सीडी तोड़ दी तूने। ये चक्री ही छोरों को खराब कर रही है आजकल। बटुक शर्मा ने मिठाई खाते हुए और राहुल की तरफ़ इशारों से देखते हुए कहा, मैं समझ गया कि मेरी अंग्रेज़ी बटुक शर्मा के पल्ले नहीं पड़ी और वो उसे फ़िल्मों की सीडी समझ रहे हैं। हार कर मैंने सीधे लफ्जों में कहा, अंकल मेरी नौकरी लग गई है। सरकारी है? बटुक शर्मा ने फ़ौरन सवाल किया, जी अंकल। अरे जे बड़ी खुशी की बात है, एक मिठाई और खिला। मैं तो पीछे ही जानता था कि तू ज़रूर कुछ करेगा। मेरा कमरा है ही इतना भागशाली। तेरे पीछे जो लड़का किराएदार था ना, वो भी सफ़ाई विभाग में जमादार हो गया था इसी कमरे से। बटुक शर्मा ने ऐसी तुलना की जिससे मेरी सारी खुशी काफूर हो गई। ठीक है अंकल, हम चलते हैं। मैंने निकलने में ही भलाई समझी। रे थम तो शरबत तो पीता जा। Paridhi, रे छोरी, शरबत बना ला जल्दी। बटुक शर्मा ने कहा, नहीं अंकल, आज हम जरा बाहर जा रहे हैं, शाम को आते हैं, मैंने कहा। किस विभाग में नौकरी हुई तेरी बेटे? बटुक शर्मा ने पूछा। जी, आर्मी में, मैंने कहा। साहबों वाली पोस्ट पर? बटुक शर्मा ने फिर पूछा। जी अंकल। बहुत अच्छा बेटे, बहुत बढ़िया, बड़ी खुशी हुई जे सुन के। बटुक शर्मा ने मिठाई का पैकेट टेबल पर रखते हुए कहा। जी अंकल, कहकर मैं और राहुल कमरे से निकल गए। अभी हम नीचे पहुँचे ही थे कि बटुक शर्मा ने पीछे से आवाज़ दी।